Hey what's up guys, Anuj here, welcome to dsaone course. और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं avl trees के बारे में। AVL trees are also called self balancing binary search trees. Self balancing binary search tree वो बाइनरी सर्च ट्री होते हैं जिनके अंदर आपकी हाइट जो है वो सेल्फ बैलेंस होती रहती है। हमें पता है बाइनरी सर्च ट्री के अंदर हमने काफी सारे क्वेश्चंस वगैरह देखे हैं कि जो बाइनरी सर्च ट्री के अंदर एक प्रॉब्लम है which is the time complexity, जो कि आती है big O of H, where H is the height of that binary search tree. अब ये हाइट अगर बहुत ज्यादा है, अगर ये हाइट एन के बराबर है जितने उसके अंदर एलिमेंट्स हैं, तो वो हमारे लिए बेकार है। वहीं पे अगर वो हाइट एकदम मिनिमम है तो वो लॉग एन तक जा सकती है, ठीक है। तो उस केस में हमारी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हम उसको कुछ फिक्स नहीं कर सकते। इंसर्ट, सर्च, डिलीट, इनकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमारी बिग ऑफ एच होती है, राइट। तो हमारा जो बेस्ट केस होता है वो होता है लॉग एन, की जो हाइट है वो प्रॉपरली बैलेंस्ड हो, जिससे कि लॉग एन टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आ सके। तो उसके लिए हम यूज करते हैं avl trees का। AVL trees are self balancing binary search tree, but self balancing binary search tree के अंदर दो टाइप होते हैं, एक avl tree उनमें से एक है, then the second one is red black tree. आज हम बात कर रहे हैं avl trees के बारे में। AVL trees are also very important क्योंकि ये हर जगह यूज हो रहे होते हैं। जब भी आप कहीं भी देखोगे ना बाइनरी सर्च ट्री का यूज हो रहा है तो वहां पर self balancing binary search tree ही यूज हो रहे होते हैं। जरा समझते हैं मैं क्या कहना चाहता हूं हाइट के डिफरेंस से। तो सपोज करो ये हमारे पास कुछ एलिमेंट्स हैं और इनसे हमें बाइनरी सर्च ट्री बनाने के लिए बोला गया है, ठीक है। हमारे पास ये एक एक करके सीक्वेंस में एलिमेंट्स आ रहे हैं। सपोज करो पहले 30 आया तो हमने यहाँ पर नोट डाल दी, देन 40 आया तो बड़ी है 40 यहाँ पे आएगा, 20 इससे छोटा है तो यहाँ आएगा, देन 35 इससे बड़ा है इससे छोटा है 35 यहाँ आ जाएगा, और 15 इससे छोटा है, इससे भी छोटा है और इससे भी छोटा है। इस टाइप का बाइनरी सर्च ट्री कुछ बनेगा, ठीक है। सेम नंबर, सेम जो जो नंबर्स हैं मैंने यहाँ पर लिखे हुए, बस अलग परम्यूटेशन है इनकी। जरा इन नंबर्स को देखते हैं किस तरीके से हमारा बाइनरी सर्च ट्री बनेगा इस केस में। तो पहले 15 आएगा, देन 20 आएगा, देन 30, देन 35 एंड 40। तो यहाँ देख रहे हो एक, एक स्क्यू बाइनरी सर्च ट्री बन रहा है, जबकि यहाँ पर हम कह सकते हैं एक बैलेंस बाइनरी सर्च ट्री बन रहा है, राइट। अगर यहाँ पर मुझे सर्च करने के लिए बोला जाए, सपोज करो मुझे बोल दिया सर्च करो यहाँ पर 60, तो 60 सर्च करने के लिए मुझे पूरा नीचे तक आना पड़ेगा, सारे सारे ट्रैवल करने पड़ेंगे। और यहाँ पर जो हाइट आएगी, हाइट आप देख ही रहो 1 2 3 4 5, 5 हाइट आ रही है, राइट। तो मुझे एटलीस्ट 5 एलिमेंट्स ट्रेवर्स करने पड़ेंगे। और अगर यहीं पे केस आपका मिलियंस ऑफ नंबर्स का हो गया तो मुझे मिलियंस ऑफ नंबर्स ट्रेवर्स करने पड़ेंगे। आप बोलोगे भैया इससे अच्छा तो इंग्लिश बना लेते, बाइनरी सर्च ट्री बनाने का फायदा क्या हुआ इस केस में तो। लेकिन यहाँ पर अगर आप बोलोगे मुझे 60 बताओ है कि नहीं, तो मैं आऊँगा 30 के पास, 30 से बड़ा 40 है, 40 से बड़ा 60 यहाँ पर नहीं है, तो मैं दो स्टेप में बोल दूंगा कि ठीक है 60 नहीं मिला मुझे, राइट। तो यहाँ पर क्योंकि ये बैलेंस्ड है, यहाँ पर जो हाइट है वो सिर्फ 3 है, तो इसीलिए यहाँ पर हमारा काम आसान हो गया। तो इसीलिए जरूरत पड़ती है avl trees की, क्योंकि ये क्या करते हैं जब भी इसके अंदर इंसर्ट और डिलीट ऑपरेशन होते हैं ये अपने आप को बैलेंस करते चलते हैं, ठीक है, अपने आप को हाइट बैलेंस करते चलते हैं। तो यहाँ पर एक कंसेप्ट आता है हाइट बैलेंस का। हाइट बैलेंस बेसिकली होता है height of left sub tree minus height of right sub tree, ठीक है। Height of left sub tree minus height of right sub tree, उसका मॉड ले लोगे तो हाइट बैलेंस आता है। और ये avl trees के अंदर एक डेफिनेशन है कि हर नोड की जो हाइट बैलेंस है वो लेस देन टू होना चाहिए, ठीक है, लेस देन टू होना चाहिए, मतलब या तो जीरो या वन, नेगेटिव तो होगा नहीं क्योंकि मॉड है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसके लेफ्ट साइड से हाइट आ रही है टू, राइट साइड से हाइट आ रही है टू, तो height of left minus height of right आ रहा है जीरो इस नोड के लिए। इस नोड के लिए देखोगे तो हाइट ऑफ लेफ्ट वन है, हाइट ऑफ राइट जीरो है, तो इसलिए इसका आएगा वन, इसका आएगा जीरो, इसका आएगा वन, इसका आएगा जीरो। ये क्राइटेरिया को सेटिस्फाई कर रहा है। लेकिन यहाँ पर आप देखोगे तो इसके लिए तो हाइट बैलेंस जीरो है, इसके लिए हाइट बैलेंस वन है, लेकिन इसके लिए टू है, इसके लिए थ्री है, इसके लिए फोर है। So this is not an AVL tree. और यहाँ पे आप देख भी रहे हो स्क्यू जा रहा है। अगर हम बात करें मिलियंस ऑफ नंबर्स की, टेन पावर सिक्स नंबर्स की बात करें और मुझे बोला जाए कि इसके अंदर कुछ सर्च ऑपरेशन लगाओ और अगर मेरा बाइनरी ट्री जो है वो स्क्यू जा रहा है, मतलब उसकी जो हाइट है वो टेन पावर सिक्स है, तो मुझे टेन पावर सिक्स ऑपरेशन करने पड़ेंगे। वहीं पर log of ten power six मुझे ऑपरेशन करने पड़ेंगे जब मेरा एक perfectly balance binary search tree है। और ये नंबर बहुत छोटा होता है, ये नंबर मिलियंस में नहीं जाता, ये नंबर जाता है six log ten, right, six log ten, और लॉग टेन आपका अराउंड थ्री पॉइंट समथिंग होता है, तो ये आपका ट्वेंटी के अराउंड में बन जाता है। तो सिर्फ मुझे ट्वेंटी ऑपरेशन करने पड़ रहे हैं बजाय टेन पावर सिक्स ऑपरेशन के, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है एक self balancing binary search tree के बारे में जानना। तो जरा समझते हैं किस तरीके से काम करता है। और उससे पहले पहले AVL tree को अंदर तक घुसने से पहले जरा मैं आप लोगों को एक ओवरऑल आइडिया देता हूँ कि किस तरीके से हाइट बैलेंस हो रही होती है। वेल, जब भी आप लोग एलिमेंट इंसर्ट कर रहे होते हो तो ऐसा नहीं होता कि पूरा आपको पहले कुछ बना बनाया ट्री मिलता है उसको फिर आप लोग सेल्फ बैलेंस कर रहे होते हैं, ऐसा नहीं होता। आप लोग धीरे धीरे करके एलिमेंट इंसर्ट करते चलते हो और हर स्टेप पे आप मेक श्योर करते हो कि ये हाइट बैलेंस्ड है, सो that आप जब भी नया एलिमेंट इंसर्ट कर रहे हो वो आप लोगों को जो पहले से बना हुआ बाइनरी सर्च ट्री है वो सेल्फ बैलेंस मिले। तो एक छोटा सा स्नीक पिक देता हूँ, अंदर हम डीप डाइव बाद में कर रहे होंगे कि सबसे पहले आएगा फिफ्टीन, ठीक है, फिफ्टीन को हमने डाल दिया और इसका हाइट बैलेंस देखेंगे तो जीरो आ रहा है। देन आएगा आपका ट्वेंटी, ट्वेंटी यहाँ डालेगा, ठीक है, हाइट बैलेंस इसका आप जीरो से हटके हो जाएगा वन, लेकिन इसका हो जाएगा जीरो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अभी भी लेस देन टू है। अगला आएगा थर्टी, थर्टी यहाँ पे आएगा तो इसका हो जाएगा जीरो, इसका हो जाएगा वन, इसका हो जाएगा टू। आप बोलोगे यहाँ पे गड़बड़ हो गई, ठीक है, जैसे ही गड़बड़ होती है वैसे ही यहाँ पर हम कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं विच आर कॉल्ड रोटेशंस. तो यहाँ पर हम रोटेशन लगाएंगे, इसे हम कहेंगे लेफ्ट रोटेशन, ठीक है, लेफ्ट रोटेशन, क्योंकि ये सर्कल जो है वो इस साइड जा रहा है, तो इस नोड के अराउंड लेफ्ट रोटेशन कर देंगे। इससे होगा क्या कि ये कुछ ऐसा बन जाएगा, ट्वेंटी ऊपर चला जाएगा, फिफ्टीन यहाँ और थर्टी यहाँ। This is still a binary search tree. ये बाइनरी सर्च ट्री की प्रॉपर्टी को वायलेट नहीं कर रहा है। यहाँ पर आप अभी भी देखोगे तो ये एक बाइनरी सर्च ट्री है, बट अब ये हाइट बैलेंस हो चुका है। हाइट बैलेंस कैसे हो चुका है कि इसकी आएगी वन, इसकी आएगी जीरो, इसकी आएगी जीरो, हाइट बैलेंस अगर आप निकालोगे तो। ओके, अगला एलिमेंट डालते हैं थर्टी फाइव। ये मैं करके नहीं बता रहा, ये मतलब मैं अभी आपको बहुत ऊपर ऊपर से आइडिया दे रहा हूँ कि होता क्या एक्चुअल में। तो अगेन आप ये देखोगे तो यहाँ पर अब क्या हो रहा है, हाइट बैलेंस दोबारा से निकालोगे इसका तो जीरो ही रहेगा, इसका हो जाएगा वन, इसका जीरो और इसका हो जाएगा one minus two which is one, right. अगला एलिमेंट डालेंगे विच इज फोर्टी, फोर्टी डालोगे तो फोर्टी यहाँ आएगा, आप हाइट बैलेंस निकालोगे तो इसका गड़बड़ा जाएगा, ठीक है, इसका हाइट बैलेंस हो जाएगा टू। तो यहाँ पर देख लो इन दोनों का हाइट बैलेंस यहाँ पे बिगड़ चुका है, दोनों का टू टू आ रहा है। तो हमें क्या करना है, इस वाले नोड को एक बार फिर से फिक्स करना है। फिक्स करने के लिए अगेन वही ऑपरेशन करेंगे विच आर कॉल्ड rotations. तो इस नोड के अराउंड इस बार रोटेशन कर देते हैं। रोटेशंस कैसे होती हैं, क्या होती हैं, वो अभी हम समझेंगे, मैं आपको बस ऊपर से बता रहा हूँ कि इसके अराउंड जब आप रोटेशन करोगे तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा, ट्वेंटी यहाँ पे, फिफ्टीन यहाँ पे और थर्टी फाइव ऊपर, थर्टी यहाँ पे और फोर्टी यहाँ पे। This is still a valid binary search tree, right. लेकिन यहाँ पर अब ये बैलेंस हो चुका है, हाइट बैलेंस हो चुका है। आप देखोगे तो one minus two which is one, then again this is zero, this is zero, this is zero and this is zero. तो this is still height balance binary search tree. और इसके अंदर आप ऑपरेशन करोगे तो ये सिर्फ तीन स्टेप लेने वाला है, ना कि पांच स्टेप, राइट। तो ये होता है। अब जरा देखते हैं किस तरीके से रोटेशंस वगैरह जो लिखी हैं किस तरीके से काम करती हैं। हाइट बैलेंस का कंसेप्ट आप लोगों को समझ में आ गया होगा, हाइट बैलेंस किस तरीके से काम कर रही है। Height balance is nothing but difference between the left sub tree height and right sub tree height, और ये हमेशा लेस देन टू होना चाहिए, मतलब इधर जीरो या वन। और uh, अगर आप ऐसा मेंटेन करते चलोगे for every tree in a binary search tree, then this tree will be called AVL tree, ठीक है। सिंपल यही कंसेप्ट होता है। अब जरा समझते हैं रोटेशन क्या होती है। AVL trees को अगर आप लोगों को ठीक से समझना है तो बस दो चीजों को ठीक से समझना है, उसके बाद सब कुछ सॉर्टेड है। वो क्या है? Left rotation and right rotation. ये दो रोटेशन का यूज करके ही AVL tree अपने आप को सेल्फ बैलेंस कर रहा होता है। अगर आप लोगों ने ये दोनों समझ लिए उसके बाद बस स्मूथ सेलिंग, ठीक है, बहुत ईजी हो जाएगा। तो लेफ्ट रोटेशन कैसे काम करती है जरा समझते हैं। अगर इस तरीके का भी कोई, कोई स्ट्रक्चर बन जाए आपके बाइनरी ट्री, बाइनरी सर्च ट्री के अंदर कि यहाँ पर इस एक्स के अराउंड ये हाइट बैलेंस ना हो और ऐसा केस बन रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर हम कहेंगे कि ये वाली रोटेशन लगाएंगे which is called left rotation, ठीक है। लेफ्ट साइड जा रहे हो तो लेफ्ट रोटेशन कहेंगे इसे। तो लेफ्ट रोटेशन किस तरीके से लगाते हैं कि बेसिकली ऐसा समझो इसे कि हम यहाँ से इसे पकड़ के खींच रहे हैं, ठीक है। एक्स को यहाँ पर हमने खींच दिया, यहाँ पर हमने कुछ नेल लगा रखी है, उससे हम ऐसे करके खींच रहे हैं, तो वाई ऊपर चला जाएगा, एक्स नीचे और जेड यहाँ पे, ठीक है। तो ये ऐसा कुछ बन जाएगा कि वाई यहाँ पे, एक्स यहाँ पे और जेड यहाँ पे। अब आप यहाँ देखोगे तो अगर एक्स के अराउंड पहले ये हाइट बैलेंस नहीं था तो अब ये बैलेंस हो चुका है, ठीक है। ये होती है लेफ्ट रोटेशन। अगर आप बोलोगे भैया यहाँ पर इनके भी अगर कुछ कुछ चिल्ड्रन वगैरह होते कि एक्स के पास भी लेफ्ट होता, वाई के पास भी लेफ्ट होता, जेड के पास लेफ्ट और राइट दोनों होते, मतलब अगर ऐसा कुछ बन रखा होता तो किस तरीके से करेंगे, तो भी बहुत ईजी है, तो भी कुछ नहीं करना, सेम चीज दोहरानी है कि यहां से पकड़ के इस तरफ खींचना है, ठीक है। खींचते टाइम क्या करेंगे कि वाई तो ऊपर चला जाएगा, एक्स इस साइड आ जाएगा और जेड इस साइड रहेगा, ठीक है। ये वाला पार्ट तो अभी भी सेम है। अब उसके बाद क्या करना है, जो भी एलिमेंट है वो वहां वहां लगा दो जहां भी उनको लगाना है। जेड लेफ्ट और जेड राइट तो जेड के लेफ्ट और राइट में रहेंगे, तो ये तो यहीं पर रहने वाले हैं, तो this is Z left and this is Z right, right, ये तो यहीं रहने वाला है। एक्स लेफ्ट कहाँ रहेगा, वो एक्स के लेफ्ट में रहेगा, तो ये एक्स के लेफ्ट में रहने वाला है। प्रॉब्लम है वाई लेफ्ट, वाई लेफ्ट कहाँ जाएगा, क्योंकि वाई के लेफ्ट में ऑलरेडी एक्स है। तो आपको देखना है कि वाई लेफ्ट जो होगा वो वाई के लेफ्ट में रहने वाला है, ठीक है, वाई के लेफ्ट साइड में रहने वाला है। तो वाई के लेफ्ट साइड में जगह कहाँ बचती है, यहाँ पे, ठीक है, वाई के लेफ्ट साइड में ही है अभी भी, तो यहाँ लगा दो उसको।
तो जो पहले वाई लेफ्ट यहाँ था वो वाई लेफ्ट अब यहाँ आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? हमें वाई लेफ्ट को तो अभी भी लगाना ही था। ऐसा समझ रहे हो कि जब भी इसको ऐसे आप खींच रहे हो तो वाई तो ऊपर चला जाएगा, लेकिन वाई लेफ्ट जो है वो लेफ्ट साइड आ जाएगा, ठीक है। वाई के लेफ्ट में रहना चाहिए वो, तो वाई के लेफ्ट में ही अभी भी वाई लेफ्ट जो है बस उसकी जगह यहाँ पर भर चुकी थी। वाई लेफ्ट के अंदर पहले एक्स था तो हमने यहाँ पर लगा दिया उसे। अभी भी ये एक बाइनरी सर्च ट्री की प्रॉपर्टी को फॉलो कर ही रहा है। सो इस तरीके से हम लेफ्ट रोटेशन कर रहे होते हैं, ठीक है। लेफ्ट रोटेशन क्लियर हो गया। राइट रोटेशन समझते हैं कि अगर इस तरीके का कोई केस बन जाए कि इस एक्स के अराउंड, अ, हाइट बैलेंस नहीं है ये, तो यहाँ पर हमें ये वाली रोटेशन करनी पड़ेगी which is called right rotation. Right rotation करेंगे तो क्या होता है कि ऐसा समझो कि यहाँ से हम खींच रहे हैं इसे, अब यहाँ से खींचोगे तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा, एक्स नीचे चला जाएगा, वाई ऊपर और जेड यहाँ पे, और ये इस तरीके से राइट रोटेशन हो जाएगी। आप बोलोगे भैया अगर कुछ एलिमेंट्स पड़े हुए हैं तो क्या करेंगे, तो भी बड़ा सिंपल है भाई, तो भी हम वही करने वाले हैं। ये तीन एलिमेंट्स के साथ ही हम काम करने वाले हैं, भले ही बाइनरी सर्च ट्री के अंदर कुछ और एलिमेंट्स जितने मर्जी हो, फर्क नहीं पड़ता। रोटेशन जो होगी वो सिर्फ इन तीन एलिमेंट्स के अराउंड होगी। रोटेशन को अगर आप लोग ठीक समझ गए तो उसके बाद कुछ भी नहीं बचा इसके अंदर, ठीक है। तो आप लोगों को दिख भी रहा होगा कितना आसान है कि बस ये तीन एलिमेंट्स का ध्यान रखना हमें। तो वाई ऊपर चला जाएगा, जेड यहाँ आ जाएगा और एक्स यहाँ आ जाएगा। उसके बाद जो भी एलिमेंट जहां जहां डलने थे वो वहां वहां डाल दो, ठीक है। तो जेड लेफ्ट जेड राइट तो अभी भी इंटैक्ट रहेंगे, ये जेड लेफ्ट है और ये जेड राइट है, राइट, और जो एक्स राइट है वो अभी भी एक्स के राइट में रहेगा। आप बोलोगे भैया ये वाई राइट कहाँ जाएगा, क्योंकि वाई के राइट में तो ये आ गया, तो वाई राइट जो होगा वो वाई के राइट साइड में रहेगा, बस इस साइड आ जाएगा, ठीक है। तो वाई राइट यहाँ आ जाएगा। And this is still a binary search tree. Binary search tree की प्रॉपर्टी अभी भी फॉलो हो रही है, बस इस तरीके से बैलेंस हो चुका है। पहले बैलेंस नहीं था, अब ये बैलेंस हो चुका है। These are called rotations. और left rotation and right rotation का यूज करके ही हमारे पास चार केसेस बनते हैं। उन चार केसेस को अगर आप लोगों ने सॉल्व कर दिया तो आप किसी भी बाइनरी सर्च ट्री को एक self balancing binary search tree में कन्वर्ट कर सकते हो, which is the AVL tree. अब जरा देखते हैं वो कौन से चार केसेस हैं और किस तरीके से वो काम करते हैं और आप वहां पर रोटेशन का कैसे यूज करते हो। तो यहाँ पर मैंने तीन नंबर्स लिए हैं, तीन रैंडम नंबर्स हैं, पाँच, दस, पंद्रह। इनकी अगर आप मल्टीपल परम्यूटेशन निकालोगे तो कितनी परम्यूटेशन बन सकती है तीन नंबर्स की, तीन यूनिक नंबर्स की, तीन फैक्टोरियल, राइट। तीन फैक्टोरियल होता है हमारा छः। तो यहाँ पर छह परम्यूटेशन बन रहे हैं इनकी, five ten fifteen, fifteen ten five, five fifteen ten, fifteen five ten और ये दोनों। इन परम्यूटेशन का यूज करके अगर आप लोग एक इनको बाइनरी सर्च ट्री में कन्वर्ट करने का ट्राई करोगे तो इस तरीके के आपके शेप्स बन के आते हैं। और आप लोगों को दिख रहे होंगे ये ऊपर जो चार हैं, ये चारों के चारों हाइट बैलेंस नहीं है। इनकी जो ये वाली नोड है ये हाइट बैलेंस नहीं है चारों चारों की। इन दोनों परम्यूटेशन से जो बन रहे हैं टेन फाइव फिफ्टीन से भी यही बनने वाला है और टेन फिफ्टीन फाइव से भी यही बनने वाला है। इसकी हाइट बैलेंस्ड है तो इसको अभी हम कंसिडर नहीं करते क्योंकि ये तो ऑलरेडी हाइट बैलेंस्ड है, तो इसको तो बाहर निकालो इक्वेशन से ही। तो हमारे पास बेसिकली चार केस बन गए जिनके अंदर हाइट बैलेंस नहीं है और इनको ही अगर हमने सॉल्व कर लिया तो बस हमारा काम हो गया, ठीक है। इस वाले केस को हम बोलते हैं राइट राइट केस। आप लोगों को दिख भी रहा होगा क्यों, क्योंकि राइट में जाके अगला एलिमेंट जो डाला है वो राइट साइड में डाला है, ठीक है। पहले राइट में डाला टेन, देन राइट में डाला फिफ्टीन। बस ये तीन नंबर्स को फोकस करना है। बाकी भले यहाँ पे कुछ और भी नंबर्स हो, लेफ्ट साइड राइट साइड, उनको फोकस नहीं करना है। बस ये तीन नंबर्स, क्योंकि हमेशा तीन ही नंबर्स का रोल होता है एक रोटेशन के अंदर, तो बस ये तीन नोड्स का ध्यान रखना है। यहाँ पर आप देखोगे तो इसे हम कहेंगे लेफ्ट लेफ्ट रोटेशन, ठीक है, लेफ्ट लेफ्ट रोटेशन नहीं कहेंगे, सॉरी लेफ्ट लेफ्ट वाला केस कहेंगे, लेफ्ट देन लेफ्ट।
यहाँ हम बोलेंगे सर राइट लेफ्ट, राइट, पहले राइट में एलिमेंट डाला देन लेफ्ट में एलिमेंट डाला, इसे हम बोलेंगे लेफ्ट राइट, कि पहले लेफ्ट में एलिमेंट डाला देन राइट में एलिमेंट डाला। तो ये चार केसेस हमारे पास बन जाते हैं और इन चारों केसेस को सेपरेटली सॉल्व करना पड़ता है टू मेक इट बैलेंस्ड। अब जरा देखते हैं किस तरीके से हम इसको बैलेंस कर सकते हैं यूजिंग द रोटेशन जो भी हमने देखी थी। तो यहाँ पर अगर आप लोगों को बैलेंस करना है, आप लोगों को दिख रहा है कि इस नोड के अराउंड ये हाइट बैलेंस नहीं है, इस नोड के अराउंड अगर आप देखोगे तो zero, minus two which is minus two, mod लेंगे तो टू आएगा, लेकिन अभी फिलहाल ऐसा करते हैं मॉड को हटा देते हैं हाइट बैलेंस में से। तो यहाँ पर आ रहा है माइनस टू, यहाँ पर आ रहा है आपका टू, यहाँ पर आपका आ रहा है माइनस टू और यहाँ पे आपका आ रहा है टू, राइट। तो इसके अराउंड ये हाइट बैलेंस नहीं है, तो यहाँ पर बेसिकली क्या करना है, राइट रोटेशन करना है, सॉरी लेफ्ट रोटेशन करना है, ठीक है। आप लोगों ने अगर लेफ्ट रोटेशन कर दिया इस नोड के अराउंड तो ये हाइट बैलेंस बन जाएगा। कैसे बन जाएगा जरा एक बार करके देखो। तो ये ऐसा कुछ बन जाएगा कि टेन तो चला जाएगा ऊपर, फाइव आ जाएगा आपका यहाँ पे और फिफ्टीन आ जाएगा आपका यहाँ पे, and this is still a binary search tree. और ये आ, कैसे हुआ, यूजिंग लेफ्ट रोटेशन, ठीक है। हमने यहाँ पर लेफ्ट रोटेशन लगाई। यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम राइट रोटेशन लगा सकते हैं, ठीक है। हमें दिख रहा है कि इसके अराउंड ये हाइट बैलेंस नहीं है, तो इस नोड के अराउंड रोटेशन लगा दो, तो रोटेशन लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, हो जाएगा टेन देन फिफ्टीन और ये हो जाएगा फाइव। आप देखो ये दोनों दोनों स्टिल बाइनरी सर्च ट्री की प्रॉपर्टी को फॉलो कर रहे हैं और यहाँ पर हमने लगाया है राइट रोटेशन, तो ठीक है, यहाँ पर हम इसे कहेंगे यूजिंग राइट रोटेशन। अब इस वाले केस पे आते हैं, यहाँ पर थोड़ा यूनिक केस है। यहाँ पर देख रहे हो एलिमेंट पहले ये डाला फिर ये डाला, तो आप अगर मुझे यहाँ पर किसी भी टाइप की रोटेशन लगाओगे ना, सिर्फ एक रोटेशन लगाओगे तो काम नहीं चलेगा, यहाँ दो रोटेशन लगानी पड़ेंगी। क्यों नहीं काम चलेगा? सपोज आप बोलो भैया मैं ऐसा करता हूँ, यहाँ पर लेफ्ट रोटेशन लगा देते हैं, क्या दिक्कत है, तो पंद्रह जाएगा ऊपर, पाँच इधर आ जाएगा, दस इधर आ जाएगा। पहली बात तो ये गलत रोटेशन है, इस तरीके से होगी नहीं, और दूसरी बात ये बाइनरी सर्च ट्री बन भी नहीं रहा, क्योंकि राइट साइड वाला एलिमेंट छोटा बड़ा होना चाहिए, पंद्रह से राइट साइड वाला एलिमेंट पंद्रह से बड़ा होना चाहिए, जो कि यहाँ पे हो नहीं रहा। रोटेशन करोगे तो ऐसे ही तो करोगे, लेकिन ये रोटेशन यहाँ पर काम नहीं कर रही, ये पिट गया वाला केस, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली हम दो टाइप की रोटेशन करते हैं, और वो रोटेशन क्या होते हैं जरा समझते हैं। तो पहले हम यहाँ पर करेंगे इस नोड के अराउंड रोटेशन, ठीक है, इस नोड के अराउंड हम करेंगे राइट रोटेशन, और एक बार जब ये राइट रोटेट हो गया तो उसके बाद इस नोड के अराउंड हम करेंगे लेफ्ट रोटेशन, ठीक है। तो दो रोटेशन लगाएंगे, देखते हैं किस तरीके से काम करता है। इस नोड के अराउंड रोटेशन लगाओ पहले, राइट रोटेशन, तो क्या होगा, टेन ऊपर चला जाएगा और फिफ्टीन यहाँ चला जाएगा, और ऊपर जो फाइव है वो ऐसा रहेगा, ठीक है। अभी कौन सा केस बन गया, अभी ये वाला केस बन गया, राइट, ये वाला केस बन गया, तो बस हमें लेफ्ट रोटेशन लगाना है इस नोड के अराउंड, और जैसे आप लगाओगे तो ये यही बन जाएगा, ठीक है। फाइव इस साइड आ जाएगा, टेन उधर और फिफ्टीन उधर। तो पहले हमने इसको कन्वर्ट किया इसमें, और उसके बाद फिर हमने इसको इसकी मैं कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर दो रोटेशन लग रहे हैं, आप लोगों को दिख रहा होगा। पहले आप लोगों ने नीचे वाली नोड के अराउंड लगाया एक राइट रोटेशन, और उसके बाद फिर ऊपर वाली नोड के अराउंड लगाया आपने लेफ्ट रोटेशन, ठीक है। तो जब भी आर एल वाला केस बनता है तो हमें दो रोटेशन लगानी पड़ती है, and same goes for L R वाला केस। यहाँ पर भी पहले इस नोड के अराउंड लगाओ आप येली रोटेशन, तो आप लगाओगे रोटेशन तो एक ऐसा बन जाएगा, टेन इधर आ जाएगा, और फाइव इधर आ जाएगा, राइट, और ऊपर रहेगा फिफ्टीन। आप देखो ये वाला जो केस है वो बिल्कुल इस वाले केस के जैसा बन गया। अब हमें कुछ नहीं करना, बस इस नोड के अराउंड राइट रोटेशन लगाना है, इस नोड के अराउंड, और जैसे आप लगाओगे वो अगेन यही बन जाएगा, ठीक है। तो समझ में आ रहा होगा किस तरीके से काम कर रहा है। ये चार केस बनते हैं, इन चार केसेस को अगर आप लोगों ने सॉल्व कर दिया तो आप लोग किसी भी बाइनरी सर्च ट्री को रोटेट करके उसे सेल्फ बैलेंस कर सकते हो। अब यहाँ पे अगर कुछ और एलिमेंट्स भी हैं तो उनसे फर्क नहीं पड़ना चाहिए हमें। जैसा हमने रोटेशन में देख लिया, एक बार जरा मैं किसी एग्जाम्पल से बताता हूँ। सपोज को यही वाला एग्जाम्पल है और यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा एलिमेंट्स भी पड़े हुए हैं, लेकिन उनसे हमें फर्क नहीं पड़ना चाहिए। सपोज यहाँ पे पड़ा हुआ है फिफ्टी, फिफ्टी पड़ा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे पड़ा हुआ है सपोज वन, इस तरीके का कुछ बना हुआ है, और इसका यूज करके आप बोलो भैया कि ठीक है इसमें एक बार रोटेशन ला के देखो कैसा बनेगा। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया कि इस नोड के अराउंड आप लगाओ ये वाली rotation which is called right rotation, इस नोड के अराउंड तो आप लगाओगे तो ये क्या समझ जाएगा, टेन फिफ्टीन इधर, और जो फिफ्टी है वो फिफ्टीन के राइट में है, तो ये फिफ्टी जो है अभी भी यहीं पर रहने वाला है, ठीक है, ये ऐसा कुछ बन जाएगा। उसके बाद मैं कह रहा हूँ फाइव के अराउंड लेफ्ट रोटेशन लगा दो, तो वो लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये ऐसा बनेगा। उसके बाद फाइव इधर, टेन ऊपर, फिफ्टीन इधर, और फिफ्टीन के राइट में फिफ्टी, ठीक है। अभी भी ये हाइट बैलेंस्ड है, one minus two which is minus one, तो अभी भी ये हाइट बैलेंस्ड है और ये कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई। भले यहाँ पर सारे सारे एलिमेंट्स हर एक नोड के पास पड़े हुए हैं, लेकिन फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, क्योंकि हमें सिर्फ इन तीन नोड्स पे ध्यान देना है। हमेशा रोटेशन जो होगी वो सिर्फ तीन नोड्स के अराउंड होगी, बाकी सारी जो भी नोड्स हैं या फिर जो भी नीचे सब ट्री बन रहा है उसकी टेंशन नहीं लेनी है। हमेशा सिर्फ तीन नोड्स के अराउंड रोटेशन होती है। तो बस आप लोगों को उन तीनों को ध्यान में रखना है, बाकी सारी नोड्स अपने आप लग जाएंगी जहां उनको लगना है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी रोटेशन काम करती है। आप लोगों ने रोटेशन ऑलरेडी देख ही ली है और ये हमारे चार केसेस भी हो गए। बस इतना ही होता है AVL tree के अंदर। अब एक बार जरा कोड देख लेते हैं कि किसी भी बाइनरी सर्च ट्री के अंदर जब हम इंसर्ट करते रहते हैं तो उसे हम कैसे AVL tree बना सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने फाइव के लेफ्ट में वन नहीं लगाया, ये वन लगा लेना। फाइव के लेफ्ट में यहाँ वन आ जाएगा और यहाँ पे भी वन आएगा, ठीक है। तो फिर ये यहाँ पर जीरो हो जाएगा। ये वाला वन मैं लगाना भूल गया था। तो ये रहा हमारा कोड GeeksforGeeks के ऊपर है, इसका मैं लिंक डाल दूंगा आपके पास। सबसे पहले दो चीज़ जानने की जरूरत है। पहली चीज़, AVL trees का कोड आपसे पूछा नहीं जाता ज़्यादातर, आप लोगों को बस कंसेप्ट पता है तो भी बहुत काम चल गया आपका, आपको हो गया कंसेप्ट भी अगर आप लोगों को पता है किस तरीके से रोटेशन करनी है, क्योंकि कोड जो है वो काफ़ी लंबा हो जाता है, कम्बरसम हो जाता है। दूसरी चीज़, इसकी जो नोड होती है वो ऐसी होती है, आ, इसके अंदर एक लेफ्ट और राइट नोड होती है और डेटा भी होता है, लेकिन साथ ही में हर एक नोड के पास एक हाइट भी होती है, सो that height balance निकालते टाइम हमें अलग से कैलकुलेशन ना करनी पड़े और वो हाइट बैलेंस भी उसी कॉम्प्लेक्सिटी के अंदर आ जाए, ठीक है, बिग ऑफ एन स्क्वायर जाने की जरूरत ना पड़े। तो यहाँ पर नोड थोड़ी सी मॉडिफाइड होती है, बाकी पूरी की पूरी नोड अभी भी सेम है, बस एक हाइट और डल गई है हर एक नोड के पास। अब देखते हैं AVL tree किस तरीके से काम कर रहा है। तो बेसिकली हमारे पास होता है इंसर्ट वाला फंक्शन, राइट। इंसर्ट वाला फंक्शन हमने ऑलरेडी देखा बाइनरी सर्च ट्री के अंदर किस तरीके से काम करता है। आप लोग जगह ढूंढते हो कहाँ पे आपका एलिमेंट इंसर्ट होना है। बाइनरी सर्च ट्री के अंदर एक खास बात होती है कि जो आपकी नोड इंसर्ट होती है वो हमेशा लीफ नोड होती है, राइट। तो सबसे एंड में ही वो नोड डल रही होगी। तो इतना कोड से तो हम ऑलरेडी फैमिलियर हैं। यहाँ पर हो क्या रहा है, सबसे पहले अगर नोड ही नल है तो आपने रिटर्न कर दी ये वाली नोड की, अगर आप लोगों को रूट ही नल मिला था तो यही वाली नोड रूट होने वाली है, इसको रिटर्न कर दो।
अदरवाइज अगर की छोटी है, मतलब आ, इस एलिमेंट से की छोटी है, मतलब ये एलिमेंट लेफ्ट साइड में डालेगा तो नोड डॉट लेफ्ट के अंदर हम इंसर्ट कर देंगे। अगर बड़ी है तो हमें पता है राइट साइड में डलेगा, तो हम राइट साइड में इंसर्ट करने का ट्राई करेंगे। अगर ऐसा भी नहीं है कि छोटी भी नहीं है बड़ी भी नहीं है, इसका मतलब की जो है वो उसी नोड के बराबर है, और अगर ऐसा कभी भी हो जाता है तो हम सिंपली ये नोड ही रिटर्न कर देते हैं क्योंकि डुप्लीकेट कीज अलाउड नहीं होती हैं, राइट। तो ये वाला केस हो गया, यहाँ पर हमारा काम खत्म हो जाता। लेकिन यहाँ पर अगर हमारा काम खत्म हो जाएगा तो हमारे पास सेल्फ बैलेंसिंग वाली पावर नहीं आएगी। तो उसके लिए हम नीचे जाते हैं, तो क्या करते हैं, सबसे पहले जो हमारी जो करंट नोड है, राइट, ये जो नोड है जो हमें ऊपर से मिली है इस फंक्शन के अंदर, करंट नोड जो है इसकी हाइट को अपडेट कर देते हैं कि इसने चलो अपना काम कर दिया, इसने नोड एलिमेंट जहां भी डालना था इसने वहां एलिमेंट डाल दिया, अब इसकी हाइट को अपडेट करते हैं। तो नोड डॉट हाइट हो जाएगी हमारी one plus max of left side की हाइट या फिर राइट साइड की हाइट। अब ये लेफ्ट साइड की हाइट और राइट साइड की हाइट कहां से आ रही है, तो याद करो मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर जितने भी नोड्स हैं सभी के अंदर एक हाइट वाला पैरामीटर भी है, राइट। तो ये जो हाइट वाला फंक्शन है ये कुछ नहीं कर रहा, ये बस ऊपर आप देखोगे तो ये कुछ भी नहीं कर रहा, ये सिंपली उसी नोड के अंदर से हाइट रिटर्न कर दे रहा है, और अगर नोड नल है तो रिटर्न कर रहा है जीरो, अदरवाइज उस नोड की हाइट रिटर्न कर दे रहा है, ठीक है, नोड के अंदर हाइट है। और यहाँ पर भी हम क्या कर रहे हैं, उस नोड की हाइट को ही अपडेट कर रहे हैं। अब हम निकालेंगे बैलेंस कि बैलेंस क्या आ रहा है इस वाले नोड के लिए, ठीक है, करंट नोड के लिए। बैलेंस कैसे निकलता है, लेफ्ट साइड की हाइट माइनस राइट साइड की हाइट। यहाँ पर मॉड नहीं ले रहे हम, ठीक है, मॉड क्यों नहीं ले रहे मैं भी आपको समझाऊंगा, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे बैलेंस वाला फंक्शन ये रहा, तो balance of node n is height of left side minus height of right side, इससे बैलेंस निकल जाएगा। अगर नल है तो जीरो होगा रिटर्न। तो हमारे पास अब बैलेंस आ चुका है, हमारे पास हाइट अपडेट हो चुकी है। अब हमारे पास चार केसेस बनेंगे, इन चार केसेस को देखते हैं किस तरीके से हैंडल किया जा रहा है और ये बन कैसे रहे हैं। तो अगर बैलेंस ग्रेटर देन वन है, बैलेंस ग्रेटर देन वन कब होगा, बैलेंस का मतलब क्या है, left side minus right side, ठीक है, दिस इज द बैलेंस. ये ग्रेटर देन वन कब होगा, जब लेफ्ट साइड में लंबा है, ठीक है, लेफ्ट साइड में ज्यादा बड़ा है। तो अगर लेफ्ट साइड में ज्यादा बड़ा है और साथ ही साथ जो की हमें इंसर्ट करनी थी वो लेफ्ट साइड से भी छोटी है, तो हमें ये तो एस्टेब्लिश कर लिया कि ठीक है लेफ्ट साइड में ज्यादा बड़ा है, राइट साइड में नहीं इतना बड़ा, ठीक है। और साथ ही में जो की इंसर्ट करनी थी वो हमारी इस नोड के जो लेफ्ट में एलिमेंट है उससे भी छोटी है, तो इसका मतलब ये ये वाला केस है, लेफ्ट लेफ्ट वाला केस है, राइट। तो इससे हमने बना लिया कि ये लेफ्ट लेफ्ट वाला केस है, तो हमें इस नोड के अराउंड राइट रोटेशन करना है, और वही हमने किया भी है कि अगर ये वाला केस बन रहा है तो बस राइट रोटेशन कर दो उस नोड के अराउंड, ठीक है। अगला केस देखते हैं, अगर बैलेंस लेस देन माइनस वन है, बैलेंस लेस देन माइनस वन है, इसका मतलब राइट साइड में ज्यादा लंबा है, ठीक है, कि राइट साइड में ज्यादा लंबा है, लेकिन राइट साइड में लंबा इस तरीके से भी हो सकता है और इस तरीके से भी हो सकता है, राइट, हमें नहीं पता किस तरीके से लंबा है, इस साइड लंबा है, ऐसे लंबा है। तो उसके लिए क्या करा इन्होंने बहुत चतुराई से कि अगर जो एलिमेंट डालना था, की जो डालना था, वो हमारी नोड की राइट साइड से भी बड़ा है, मतलब इस एलिमेंट से भी बड़ी है वो की, तो इसका मतलब इस टाइप का केस बन रहा है, राइट राइट वाला केस बन रहा है। तो यहाँ पर हमें लेफ्ट रोटेशन लगाना है इस नोड के अराउंड, कि जो की हमें इंसर्ट करनी थी वो हमारी अगर नोड डॉट राइट की की से भी बड़ी है, इसका मतलब ये वाला केस है, तो यहाँ पर राइट रोटेशन लगा दो इस नोड के अराउंड। अब बचे दो केस, ये दो केसेस हमने देख लिया, अब ये वाले दो केस बच रहे हैं, इनको किस तरीके से हैंडल किया गया है कि अगर बैलेंस जो है वो ग्रेटर देन वन है और साथ में की is greater than left, मतलब बैलेंस ग्रेटर देन वन मतलब इस टाइप का केस बन रहा है, लेकिन जो की है वो लेफ्ट से बड़ी है, तो की लेफ्ट से बड़ी है मतलब की यहाँ पर होगी, राइट, की इस लेफ्ट से बड़ी है तो यहाँ पर होगी क्योंकि ये बी एस टी है। तो इस टाइप का अगर केस है तो यहाँ पर हमें दो चीज़ें करनी है, पहले तो इस लेफ्ट के अराउंड हमें करना है ये लेफ्ट रोटेशन, और उसके बाद इस नोड के अराउंड हमें करना है राइट रोटेशन। सेम चीज़ यहाँ पर करके आप देखो, पहले <clears throat> नोड डॉट लेफ्ट हो गई, left rotation of around left, और उसके बाद राइट रोटेशन अराउंड नोड करके हम उसे रिटर्न कर दे रहे हैं। और बाकी एक जो केस बच गया उसको आप खुद से देख सकते हो किस तरीके से हो रहा है वो। और फाइनली फिर हम अपनी नोड रिटर्न कर देते हैं। इतना हो गया। अब आप बोलेंगे भैया ये लेफ्ट रोटेट और राइट रोटेट किस तरीके से फंक्शन बने हुए हैं, जरा ये भी बताइए। तो बहुत ही सिंपल फंक्शन है ये, हमने देख लिए थे पहले लेफ्ट रोटेशन राइट रोटेशन किस तरीके से काम करता है। यहाँ पर मैं अगेन आप लोगों को एक्सप्लेन नहीं करने वाले किस तरीके से काम कर रहा है, बहुत ही सिंपल है। बेसिकली सारे सारे पॉइंटर्स का ख्याल रखना है हमें। लेफ्ट रोटेशन जब भी हम करते हैं, मैं आपको एक बार ज़्यादा जल्दी से बता देता हूँ। सपोज करो ये एलिमेंट है, लेफ्ट रोटेशन हमें करनी है तो हमें करना क्या है, सॉरी राइट रोटेशन अगर हमें यहाँ पे करनी है इसके अराउंड, तो हमें इसके अराउंड करनी है राइट रोटेशन। हमारे पास इसका पॉइंटर इसका पॉइंटर है, इनको मान लो एक्स वाई जेड, तो कुछ नहीं करना। वाई का जो हो जाएगा, वाई का राइट हो जाएगा एक्स, तो वाई का राइट हो जाएगा एक्स, ठीक है, ये वाई हो गया, और जेड यहीं के यहीं रहेगा। लेकिन इसके अलावा हमारे पास कुछ और भी तो पॉइंटर्स रहते हैं, जैसे कि वाई का राइट क्या है, वाई का राइट कुछ है वाई राइट, राइट, तो वाई का राइट क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा एक्स का लेफ्ट, तो एक्स का लेफ्ट हो जाएगा वाई का राइट। बस ये ये कैलकुलेशन है, और यही कैलकुलेशन से हमारी जो है वो आ, ये कौन सी रोटेशन है, राइट रोटेशन हो रही है, ठीक है। राइट रोटेशन का जरा हम कोड देख लेते हैं किस तरीके से काम कर रहा है। तो वही सेम चीज़ कर रखी होगी इन्होंने, आप लोग पढ़ोगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। उसके बाद हाइट को भी अपडेट कर देना है, ठीक है। तो उस ये रोटेशन यहाँ पे परफॉर्म हुई, बिग ऑफ वन में ही ऑपरेशन परफॉर्म हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों ने अपनी हाइट को अपडेट कर दिया। हाइट को अपडेट करने के लिए तो अगेन वही सेम चीज़ करोगे कि लेफ्ट साइड की हाइट निकाली, राइट साइड की हाइट निकाली, जो भी मैक्सिमम होगा प्लस वन कर दिया। इससे आप लोगों की हाइट हमेशा अपडेटेड रहेगी, हर एक नोड के पास अपनी अपनी हाइट होगी, और फिर फाइनली आपने वो नोड रिटर्न कर दी। तो इस तरीके से हमारा राइट रोटेट काम कर रहा है, इसी तरीके से सेम तरीके से हमारा लेफ्ट रोटेट काम कर रहा है, और ये चार केसेस यहाँ पर हैंडल हो गए हैं, और ये पूरा का पूरा कोड रिकर्सिवली काम कर रहा है, ठीक है। इस तरीके से आप लोग इंसर्ट कर रहे होगे। डिलीट करना भी बिल्कुल सिमिलर रहने वाला है, डिलीट करने में भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आने वाली, तो आप लोग चाहो तो डिलीट खुद से कर सकते हो, मैं लिंक डाल दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो इस तरीके से हमारा AVL tree काम करता है, पूरा का पूरा इनडेप्थ हमने देख लिया, 360 ओवरव्यू, किस तरीके से रोटेशन होती है, किस तरीके से कोड काम करता है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कोड मैंने देखा नहीं है ज़्यादा कभी, मैंने मतलब मुझसे कभी आज तक कोड नहीं पूछा गया, मुझसे पूछा गया इंटरव्यूज के अंदर किस तरीके से AVL tree काम करता है, बट कभी भी कोड नहीं पूछा गया। तो अगर आप लोगों को फिर भी कोड पढ़ना है तो you can go through the link, और आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कोड किस तरीके से काम कर रहा है। तो आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई तो जरूर लाइक कर देना, कर देना चैनल को सब्सक्राइब। मैं बोलूंगा आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, चलते हैं, बाय बाय।